नमश्कार मैं Dr. Hemant Sharma आज आपको थाराइड ग्लैंड स्वेलिंग के भारेगिंग बताने जा रहा हूं थाराइड ग्लैंड यहां पर होता है थीक है तो इसमें आजाना मतलब ग्लैंड अब क्यों होता है क्या कारण है और थारेड तो अब क्या करें कुछ नहीं होता है तो अ तो समझते हैं, जैसे थायराइड घ्लेंड का सूझन आया, तो अब हम हमस्टेप क्या होगा, क्या करा जाएँ? फर्स्टेप है थायराइड प्रॉफाईल, थायरोइड फंक्षन टेस्ट करूँ तो उसमें थायरोइड हर्मोन, फ्रीटी थ्री तो अब थायरोड प्रोफाइल से क्या समझा कैसे क्या करना है तो जो अगर आपका कम है और जादा है तो इसका मतलब हाइपर थायरोडिजम है हाइपर मतलब थायरोड इलेन्ड और एक्टिव है तो अब इसमें त्रक帶 disturbing त्यरिटम-59 की कि कि अब इस सकेंगे अब इसमें दो जीज आ सकती है तो हॉट नॉड्ययूल हो सकता है या इस सेमे अगर हॉट्ध। है तो iodine 131 dial इलाके उसको burn करेंगे वो होड होते हैं वो benign होते हैं benign मतलब cancer नहीं होता या फिर operate करके निकाल सकते हैं होल अगर cold nodule है तो क्या करना है cold nodule cancerous हो सकता है hot nodule benign होता है cancer नहीं होता इसके इसको निकाल सकते पर जो cold nodule है वो आपका cancerous हो सकता है, malignant हो सकता है, तो उसके cold nodule के लिए ultrasound करेंगे NAC का, अब ultrasound और किस चीज में कर सकते है NAC का और उसके बाद का further investigation क्या है वो मैं बताता हूँ, अगर आपका TSH बहुत बड़ा हुआ है, या thyroid नॉर्मल है TSH, और T3, T4 कम है, तो hypothyroid है या euthyroid है, तो उस case में भी अब क्या करेंगे, technician में scan नहीं करते हैं, उस case में भी sonography करते हैं, तो NAC का sonography करके देखेंगे thyroid gland का, अब sonography में हो सकता है nodule IED, no nodules, तो जो hot वाला था, उसमें भी कोई nodule नहीं है, तो आप कुछ नहीं करना, हमें खाले just monitoring करके देखना है, और अगर hypothyroid और euthyroid में भी अगर कोई nodule नहीं है, तो छोड़ दो simple screening करके patient को follow up पे बुलाओ, अगर nodule आता है hot वाले में, euthyroid और hypothyroid में, तो अब क्या करना है हमें, इस situation में आपको देखना है nodule कैसा है, nodule very suspicious, low suspicious, very low suspicious, ठीक है ना, तो very low suspicious कब होता है जब nodule का size more than 2 cm हो, और low suspicious जब होता है जब nodule का size more than 1.5 cm हो, और highly suspicious होता है जब more than 1 or equal to 1 cm हो, तो अब इस case में हम करके देखेंगे fine needle aspiration cytology, जो की rule out करेगी की cancer किस type का है, कौन सा cancer है, तो ये है thyroid swelling को approach करने का technique investigation, last मैं thank you, धन्यबाद treatment के ओपर मैं next video बनाऊँ का, different thyroid cancer, thyroiditis, hypo, hyperthyroidism पे मैंने बना रखे हैं, वो आप देखिए, धन्यबाद नमस्कार, good bye.